पूरे उत्तर भारत में ठंड का कहर लगातार जारी है। कोहरे के कारण लोगों को आवाजाही में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बात कर ली जाए राजधानी दिल्ली की, पूरे एनसीआर में कोहरे का सितम लगातार जारी है। राजधानी दिल्ली में दिल्ली एयरपोर्ट ने यात्रियों के लिए एडवाइजरी भी जारी की है, कोहरे को लेकर अलर्ट भी जारी कर दिया है। साथ ही हिमाचल प्रदेश की बात करें, वादियों की बात करेंगे, हिमाचल में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है कोहरे को लेकर, बढ़ती ठंड को लेकर। मंडी के कई जगहों पर बारिश के साथ साथ बर्फबारी की चेतावनी दे दी गई है मौसम विभाग की तरफ से। और साथ ही नागरिकों, पर्यटकों से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्र जो हैं पहाड़ों पर न जाने की अपील भी की गई है, क्योंकि बर्फबारी की संभावना लगातार जताई जा रही है। ऐसे में एक अपील मौसम विभाग की तरफ से की गई है पर्यटकों से, क्योंकि पर्यटक जो हैं वो अक्सर हिमाचल प्रदेश का रुख करने के बाद ऊंचाई वाले क्षेत्रों का रुख करते हैं। ऐसे में अपील की गई है कि ऊंचाई वाले क्षेत्रों की तरफ न जाएं और अपने घरों में सुरक्षित स्थानों पर रहने का आग्रह किया गया मौसम विभाग की तरफ से। ये ताजा जानकारी आपको दे रहे हैं, क्योंकि अब की बार जो ठंड बरस रही है, जो ठंड पड़ रही है, पिछले बताया जा रहा है कि 10 से 12 साल के जो रिकॉर्ड है वो सभी रिकॉर्ड टूट चुके हैं। ऐसे में बात करने के लिए लगातार हमारे ब्यूरो शिमला से प्रदीप ठाकुर हमारे साथ बने हुए हैं। और प्रदीप ठाकुर, आप इस समय शिमला में मौजूद हैं। आज का तापमान बताया जा रहा है शिमला में शून्य डिग्री जो है, ऐसे में क्या कुछ हालात बने हुए हैं मौसम को लेकर, किन किन तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है नागरिकों को और साथ ही पर्यटकों को भी? प्रदीप ठाकुर।
आ, बिल्कुल बसंत, देखिए हिमाचल में इस वक्त कड़ाके की ठंड पड़ी हुई है और तापमान भी लगातार गिर रहा है और जो ऊंचाई वाले क्षेत्र है वहां पर माइनस में तापमान चला गया है। राजधानी शिमला की भी बात करें तो शून्य डिग्री क्या जो है तापमान हो चुका है। इससे भी ऊंचाई वाले जो इलाके हैं वहां पर माइनस डिग्री में तापमान चल रहा है। हालांकि मौसम विभाग का पूर्वानुमान था कि आज बर्फबारी हो सकती है ऊंचाई वाले इलाकों में, लेकिन अभी हम अगर शिमला की बात करें तो यहाँ पर बिल्कुल आसमान साफ है, नीला आसमान है और गुनगुनी धूप इस वक्त खुली खिली हुई है।
ठीक है,
तो ऐसे में अभी तक तो संभावना नहीं लग रही है कि यहाँ पर बर्फबारी होगी, लेकिन अगर दोपहर बाद मौसम में करवट लेता है और बादल छा जाते हैं तो बात अलग है।
ठीक है,
लेकिन जो ऊंचाई वाले बाकी भी इलाके हैं वहां पर भी मौसम विभाग का अनुमान है कि बर्फबारी हो सकती है और निचले इलाकों में बारिश हो सकती है। पिछले कल मौसम इस तरह का बन गया था, ऐसा लग रहा था कि निचले इलाकों में बारिश हो जाएगी और ऊपरी इलाकों में बर्फ पड़ेगी। हालांकि दिसंबर के महीने की बात करें तो 2016 के बाद ये पहला ऐसा मौका है जब यहाँ पर पूरी तरह से जो ये अगर शिमला के साथ साथ जो बाकी भी इलाके हैं पूरा का पूरा ड्राई स्पेल रहा है, यानी शुष्क जो है, शुष्की यहाँ पर बहुत ज्यादा रही है और यहाँ पर बिल्कुल भी बर्फबारी या बारिश वो वो नहीं हुई है।
हाँ, हाँ, बिल्कुल शीतलहर भी चल रही है प्रदीप, बिल्कुल
तो ये एक नुकसानदायक चीज रहती है।
तो ऐसी स्थिति में कोशिश हमेशा जो है बागवान जो है उनकी हमेशा उम्मीद यही रहती है कि जो मौसम है वो इस दौरान उनका साथ दे, क्योंकि फसलें इस वक्त बीजी गई होती हैं तो उसके लिए भी जरूरी होता है।
जी। हाँ।
और बाकी अगर बात करें पूरे हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें तो जो बर्फबारी बारिश होती है तो जो वाटर रिसोर्सेज होते हैं वो भी रिचार्ज हो जाते हैं, लेकिन अभी यहाँ पर परिस्थितियां कुछ और तरह की हैं। जी
प्रदीप ठाकुर, ऐसे में सरकार की तरफ से क्या अलाव की कुछ व्यवस्था की गई है पर्यटकों के साथ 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 जो वहां जो वहां पे लोकल नागरिक होते हैं? ऐसे में क्योंकि देखा जाता है कि जब भी हिमाचल प्रदेश में बर्फबारी का दौर शुरू होता है, सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से अलाव की व्यवस्था जो है वो की जाती है ताकि कुछ राहत मिल सके नागरिकों को।
आ, बिल्कुल देखिए, जिला प्रशासन के स्तर पर अलग अलग स्तर पर इस तरह की व्यवस्था की जाती है और बाकी लोग जो हैं वो अपने स्तर पर भी इस तरह के प्रयास करते हैं कि अलाव जगा देते हैं, कहीं पर लकड़ियां इकट्ठा करके आग जला दी जाती है।
हम्म।
शिमला की भी बात करें, जहां पर ऐसा भीड़ भाड़ वाला क्षेत्र है वहां पर इस तरह के प्रयास किए जाते हैं।
हाँ।
हालांकि खासतौर पर ध्यान इस वक्त उन लोगों का रखा जाता है जो रेन शेल्टर में रहते हैं या सड़कों पर, बस स्टैंड पर वो शाम को सोते हैं, अपनी रात बिताते हैं, तो उनको ज़्यादा जो है परेशानी भी उठानी पड़ती है। तो प्रशासन की तरफ से उनको शेल्टर होम में ले जाया जाता है। शिमला में ऐसा कुछ दिन पहले प्रयास भी डीसी की तरफ से किया गया था, बाकी जिलों में भी इस तरह के प्रयास किए जा रहे हैं।
हम्म।
लेकिन अभी क्योंकि अगर हम बात करें तो जब बर्फबारी का दौर शुरू होता है तो वो ज़्यादा परेशानी वाला होता है आम लोगों के लिए भी, और जो निचले इलाके हैं वहाँ पर उस तरह की स्थिति नहीं बनती है जैसे बाकी राज्यों में स्थिति बनती है। कोहरा जो है बहुत तेज होता है, उसके साथ साथ जो टेम्परेचर है वो, वो इतना ज़्यादा गिर जाता है, कई बार मृत्यु हो जाती है व्यक्ति की जो ऐसे सड़क पर सोए होते हैं या कुछ होते हैं।
ठीक है। ठीक है। जी।
तो बाकी यहाँ पर लोकल स्तर पर हम कह सकते हैं कि इस तरह के प्रयास किए जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ज्यादा फोकस उस हिमाचल में इस बात पर रहता है।
ठीक है। ठीक है, ठीक है प्रदीप, प्रदीप बहुत बहुत शुक्रिया फिलहाल हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ऐसे में हमारे एक और संवाददाता प्रेमलाल लाहौल स्पीति से हमारे साथ जुड़ चुके हैं लाइव। प्रेमलाल, इस समय लाहौल स्पीति में क्या कुछ हालात बने हुए हैं मौसम के चलते, क्योंकि मौसम विभाग की तरफ से एडवाइजरी भी, स्पेशल एडवाइजरी नागरिकों के साथ साथ पर्यटकों के लिए भी जारी कर दी गई है। प्रेमलाल।
आ, जी बिल्कुल, जिस प्रकार से जो मौसम विज्ञान केंद्र की जो जो भविष्यवाणी थी और जिला प्रशासन ने भी इसको लेकर जो है एक संभावना जताई थी कि सात तारीख को आज के दिन जो है बर्फबारी होगी और पर्यटकों को और आम लोगों को जो है ऊंचाई वाले इलाकों में ना जाने की सलाह दी गई थी।
हाँ।
लेकिन जिस प्रकार से आप अभी देख सकते हैं लाहौल स्पीति में मौसम बिल्कुल साफ हो गया है और कहीं भी जो है बर्फबारी के जो आसार नजर नहीं आ रहे हैं। इस हालांकि जो है यहाँ पर ठंड बेहद ज्यादा हो गई है, कम से कम 16 से 17 डिग्री माइनस में चला गया है और जितने भी यहाँ के पेयजल हैं, ऊंचाई वाले इलाकों के पेयजल, ये सारे जो हैं इस समय जम चुके हैं। लोगों को जो है पानी, जो पीने के पानी या अपनी ज़रूरत के पानी को यूज़ करने के लिए जो है लोगों को दूर दूर से पानी ढोकर लाना पड़ रहा है, क्योंकि ये खुश्की काफ़ी लंबे से चली आ रही है और क्योंकि खुश्की होने के साथ साथ जो है इसका ठंड का प्रकोप भी लाहौल स्पीति में काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। लोग इंतज़ार कर रहे हैं, किसान और बागवान, बर्फबारी हो किसी तरह से ये खुश्की मिटे और साथ ही साथ जो जल स्रोत है यहाँ के, जो चश्मे हैं, जो भूमिगत पानी है, उसमें जो है इस जो बर्फबारी का जो है कहीं ना कहीं जो है इससे फायदा मिले।
जी।
लेकिन मौसम विज्ञान केंद्र की जो भविष्यवाणी भी कहीं ना कहीं जो है ये असर कम देखने को मिल रही है। और जैसे कि आप देख सकते हैं अभी बिल्कुल धूप खिली हुई है और कहीं भी जो है बर्फबारी के आसार जो है नजर नहीं आ रहे हैं। जी।
ठीक है प्रेमलाल, बहुत बहुत शुक्रिया, आप अपना बहुत ध्यान रखिए क्योंकि ठंड ज्यादा है।